अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे चटपटी और स्पाइसी भटियारा स्टाइल चिकन बिरयानी। इतनी ज़बरदस्त बिरयानी, इनफैक्ट आपने भटियारे यानी कि शादियों में भी नहीं खाई होगी। बहुत ही अच्छी ये बिरयानी बनकर तैयार होती है, बस खाकर आपको मज़ा आ जाने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं ये ज़बरदस्त सी स्पाइसी चटखारेदार बिरयानी कैसे बनाएंगे। सबसे पहले बिरयानी का एक खुशबूदार मसाला तैयार कर लेंगे। आधा टीस्पून सौंफ लेंगे, एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा लेंगे, आठ लौंग ले लेंगे और आठ से दस छोटी इलायची ले लेंगे, आधा टीस्पून काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, एक जावित्री का फूल, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा और एक चौथाई ले लेंगे जायफल का टुकड़ा और एक Star anise यानी कि चक्री फूल ले लेंगे। साथ में ये हरी मिर्च ली हुई है मैंने दस से बारह। आप टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च की क्वांटिटी रख सकते हैं, जितना तीखा आप पसंद करते हो। अब पहले हम ये जो सूखे मसाले हैं ना, यानी कि गरम मसाले, इसको एक मिक्सी के जार में डालकर पीस लेते हैं। आप चाहें तो हरी मिर्च और गरम मसाले एक साथ पीस सकते हैं पानी डालकर, या फिर अलग अलग भी पीस सकते हैं, जैसे कि मैं पीस रही हूँ। तो यहाँ पर पहले मैंने गरम मसाले पीस लिए और ये बिरयानी का एक खुशबूदार मसाला हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो अभी इसको मैं निकाल लेती हूँ और अब मैं हरी मिर्च भी पीस लेती हूँ। अगर आपका ऐसा मिक्सर है कि जिसमें सूखे मसाले बहुत फाइन नहीं पिसते तो पानी डालकर साथ में हरी मिर्च डालकर उसको पीस लीजिएगा, आसानी से पिस जाते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर दोनों को अलग अलग पीसा है। हरी मिर्च का पेस्ट भी बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पर मैंने एक किलोग्राम चिकन ले लिया है। इसमें कुछ मसाले शामिल कर देंगे। दो टीस्पून डाल देंगे पिसा हुआ धनिया, एक टीस्पून भर के लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, वन एंड हाफ़ टीस्पून नमक डाल देंगे, एक टीस्पून डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी और एक टीस्पून गरम मसाले का पाउडर डाल देंगे, लेकिन ये ऑप्शनल है। दो से तीन चुटकी रेड ऑरेंज food colour डाल देंगे, एक चौथाई टीस्पून के करीब डाल लीजिएगा। और इन सभी मसालों को शामिल कर देते हैं हम चिकन के अंदर। साथ में तीन टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट इसमें डाल देंगे। एक कप यानी कि 250 ग्राम इसमें दही डाल देंगे। ये सादा वाला दही है, इसमें कोई फ्लेवर नहीं है, बहुत खटास भी नहीं है और मिठास भी नहीं है। अब हमने जो बिरयानी का एक खुशबूदार मसाला तैयार किया है, ये मसाला हमें इसमें डाल देना है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही फ्रेगरेंट ये मसाला है। आप बना कर देखिएगा, इससे बिरयानी बहुत मज़े की बनती है। साथ ही में जो हमने हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है वो भी इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालकर मैंने इसको पीसा था, बस दो तीन चम्मच पानी डालकर इसका पेस्ट बना लीजिएगा। अब ये एक टीस्पून के करीब इसमें मैं kewra water डाल रही हूँ। बिरयानी की खुशबू बहुत अच्छी आती है इससे, लेकिन अगर आपके पास नहीं होता है तो आप स्किप कर सकते हैं। अब ये हरा धनिया इसमें डाल देंगे और साथ में इसमें पुदीने के पत्ते डाल देंगे और इन सभी Ingredients को हमें खूब अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अच्छी तरह से मिक्सिंग करने के बाद पंद्रह बीस मिनट के लिए मैरिनेशन के रख देंगे, या फिर आप चाहें तो ज़्यादा टाइम के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं, फ्रिज के अंदर रख दीजिएगा।
तो जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है, हमें प्याज को गोल्डन कर लेना है। तो एक पैन ले लेंगे, इसके अंदर हमें एक कप तेल गरम कर लेना है। 250 ml के करीब तेल गरम कर लेंगे। अब तीन मीडियम साइज़ की प्याज इसके अंदर डाल देंगे और प्याज़ों को हमें गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेना है। जब हमारी प्याज गोल्डन होने लगेगी तो इसमें से एक प्याज हमें निकाल लेनी है और बाकी की जो दो प्याज़ें हैं वो इसी के अंदर छोड़ देंगे, यानी कि एक हिस्सा निकाल लेंगे, दो हिस्सा इसी के अंदर छोड़ देंगे। तो ये जो हमने प्याज निकाली है इसका इस्तेमाल हम लास्ट में करेंगे जब बिरयानी की लेयर्स लगाएंगे। और इसमें से थोड़ा सा तेल भी निकाल लेंगे, एक चौथाई कप के करीब तेल निकाल लेंगे। इसका इस्तेमाल भी हमें लास्ट में करना है जब बिरयानी की लेयर्स लगाएंगे। तो इसको भी रख देते हैं साइड में। अब हमने जो चिकन मैरिनेट किया हुआ है वो चिकन हमें इसके अंदर शामिल कर देना है और गैस की फ्लेम को हाई करके आठ से दस मिनट के लिए इसको हम भून लेंगे। जैसे जैसे ये पकेगा ये पानी छोड़ देगा, क्योंकि चिकन भी अपना पानी छोड़ता है और हमने इसमें दही डाला है वो भी अपना काफ़ी पानी छोड़ता है। तो आठ से दस मिनट हो गए इसको पकते हुए। तो बस अब हमें इसमें ज़रा सा ही पानी डालना है, एक चौथाई कप के करीब, और इसको ढककर पका लेना है। तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए हम इसको ढककर पकाएंगे। एटी टू नाइन्टी परसेंट तक हमें इसको पका लेना है। जब तक हमारा चिकन पक रहा है हम यहाँ पर चावलों के लिए पानी उबाल लेते हैं। तो यहाँ पर तकरीबन साढ़े तीन लीटर पानी उबलने के लिए रखा है मैंने। इसमें दो तेज़पत्ते डाल देंगे और साथ में डालेंगे इसके अंदर दो तीन दालचीनी के टुकड़े और छोटी इलायची और लौंग, और एक टेबल स्पून इसके अंदर तेल भी डाल देंगे जिससे कि चावल खिले खिले रहेंगे। नींबू का रस डाल देंगे, आधे नींबू का रस डाला है मैंने, इससे भी चावलों में खिलापन रहता है। और तीन टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है नमक। अब हमें इसमें पाँच से छः हरी मिर्च भी डाल देनी है। ये हरी मिर्च बहुत अच्छा फ्लेवर छोड़ती हैं पानी के अंदर। और इसमें उबाल आने का वेट कर लेना है। जब तक पानी में उबाल आ रही है, इधर मैं आपको दिखाना चाहूँगी, मैंने चावलों को भिगो लिया था। बासमती गोल्डन राइस लिया मैंने, सेला राइस। इनको डेढ़ से दो घंटे पहले भिगो लिया था और चार कप के करीब मैंने लिए हुए हैं, यानी कि आठ सौ से साढ़े आठ सौ ग्राम है ये। आप चाहें तो पाँच कप तक चावलों को ले सकते हैं। चावलों को अच्छी तरह से धोने के बाद आपको इनको डेढ़ दो घंटे भिगोना ज़रूर है, क्योंकि ये सेला चावल हैं, ज़्यादा भीगना इनका ज़रूरी होता है। वैसे आप चाहें तो जो नॉर्मल बासमती राइस होते हैं वो भी ले सकते हैं, लेकिन जो नॉर्मल राइस हैं उनको बस आधे घंटे भिगोइएगा। अब हमें अपने भीगे हुए चावलों के अंदर से पानी निकाल देना है और शामिल कर देना है इसको उबले हुए पानी के अंदर। जब पानी में उबाला जाए तभी आपको इसके अंदर चावल डालने हैं। और अब चावलों को पाँच से छः मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लेंगे। इधर हमारा चिकन भी जो है गल चुका है। मैंने इसको लो फ्लेम पर तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए पकाया है। अराउंड नाइन्टी परसेंट ये कुक हो चुका है और पानी भी एकदम परफेक्ट है। इसमें हमें एक चौथाई कप के करीब पानी रखना है, बहुत ज़्यादा इसको नहीं सुखाना है। अगर आपको लग रहा है थोड़ा ज़्यादा ही पानी है तो सुखा लीजिएगा, लेकिन थोड़ा सा पानी इसके अंदर छोड़ दीजिएगा एक चौथाई कप के करीब। और इधर हमारे चावल भी एकदम बढ़िया से कुक हो चुका है, नाइन्टी परसेंट अराउंड कुक हो चुके हैं। हल्की सी कनीन में बाकी है जो कि बाद में दम के टाइम पूरी हो जाएगी। अब इसमें से एक तिहाई कप पानी निकाल लेंगे, दम के टाइम इसका इस्तेमाल कर लेंगे।
और चावलों को हमें छान लेना है। तो इधर मैंने ग्रेवी में से आधी ग्रेवी बाहर निकाल ली है क्योंकि मैं इसमें दो लेयर्स लगा रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो सारे चावल एक साथ ग्रेवी के ऊपर डाल सकते हैं। तो अभी मैं इसमें आधे चावल डाल रही हूँ, बाकी जो मैंने प्याज वगैरह तली है वो इसमें डाल देंगे, थोड़े से हरे धनिए के पत्ते डाल देंगे और ये kewra water और food colour है ये भी इसमें डाल देंगे, बहुत अच्छी खुशबू आएगी बिरयानी में इससे। अब बाकी की जो मैंने ग्रेवी निकाल ली थी वो हम इसमें डाल देंगे और बाकी के बचे हुए सारे चावल इसमें डाल देंगे। अब हमने जो पानी निकाल लिया था चावलों के ऊपर से वो इसमें डाल देंगे। एक तिहाई कप के करीब मैंने निकाला था पानी और साथ में डाल देंगे kewra water और food colour और साथ में एक टेबल स्पून में देसी घी डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है लेकिन खुशबू बढ़ जाती है इससे बिरयानी की। अब हरे धनिया और पुदीने के पत्ते डाल देंगे और शुरू में जो हमने तेल निकाल लिया था ना वो भी हमें इसके अंदर डाल देना है। और अब हमने जो प्याज को गोल्डन फ्राई किया हुआ था वो भी इसमें डाल देनी है। और अब मैं इसमें कपड़े का दम लगा रही हूँ, यानी कि मैं ऊपर एक कपड़ा रख दूँगी और इसको दम के लिए रख दूँगी, लेकिन आप चाहें तो बग़ैर कपड़े के भी इसको दम दे सकते हैं। मैंने इसके ऊपर ढक्कन रख दिया है। अब हमें क्या करना है, दो मिनट के लिए गैस की फ्लेम को हाई रखना है, खूब अच्छे से पॉट को गर्म कर लेना है। जब पॉट खूब अच्छे से गर्म हो जाए इसके नीचे कोई तवा लगा दीजिएगा। दो मिनट के लिए उस तवे को भी खूब अच्छे से गर्म कर लीजिएगा। उसके बाद गैस की फ्लेम को लो कर दीजिएगा और लो फ्लेम पर 12 से 15 मिनट के लिए हमें बिरयानी को दम कर लेना है, क्योंकि इसमें चिकन और चावल दोनों ही गले हुए हैं, तो सिंपली 12 से 15 मिनट में ये खूब अच्छे से दम हो जाएगी। तो अभी 15 मिनट के लिए हम इसको दम के लिए छोड़ देते हैं। इधर हम रायता बना लेते हैं। तो आधा कप मैंने गाढ़ा दही लिया हुआ है और ये मैंने खीरा लिया हुआ है। मैं खीरे का रायता बना रही हूँ। खीरे को हमें ग्रेट कर लेना है, तो ऊपर से पहले घिस लीजिएगा जिससे कि इसकी कड़वाहट निकल जाए और फिर कद्दूकस से इसको इस तरह से घिस लीजिएगा। अब इसमें पुदीने के पत्ते डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा और नमक डाल दीजिएगा और मिला दीजिएगा और इस तरह से बहुत ही ज़बरदस्त खीरे का रायता हमारा बनकर तैयार है। इधर हमारे जो चावल हैं यानी कि बिरयानी है ये दम हो चुकी है। तकरीबन पंद्रह मिनट मैंने इसको पकाया है। पंद्रह मिनट जब ये दम हो जाए ना तो आप इसको थोड़ी देर सेटल होने के लिए छोड़ दीजिएगा, फ़ौरन सर्व मत कीजिएगा। दस पंद्रह मिनट के लिए गैस को ऑफ़ करके आप इसको ढक कर ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। दस पंद्रह मिनट के बाद ही आपको इसको सर्व करना है, तो इसके बेस्ट रिजल्ट्स आते हैं। और इस तरह से ये बहुत ही ज़बरदस्त एकदम स्पाइसी चटखारेदार बिरयानी बनकर तैयार होती है। जो कि बिरयानी आपने शादियों में या जो भटियारा स्टाइल बोलते हैं ना वो बिरयानी खाई होगी और एक बार आप ये अपने आप से बनाकर खाइए। तो जो शादियों में बिरयानी खाई है ना आपने वो एकदम फीकी लगेगी इसके सामने। ये इतनी मज़ेदार बनती है, बहुत ही टेस्टी बिरयानी है और बहुत आसानी से भी बन जाती है। बस आप बताए हुए मेरे स्टेप्स को फॉलो कर लीजिए, एकदम झटपट इंस्टेंट बिरयानी आपकी बनकर तैयार होगी। बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं है ये, बहुत आसान है। तो ट्राई करें आप ये ज़बरदस्त सी बिरयानी और मुझको ज़रूर बताएं।
कैसी बनी आपकी बिरयानी, क्योंकि हमेशा ही मैं आपकी फ़ीडबैक्स का वेट करती हूँ और मुझे आपकी पॉजिटिव फ़ीडबैक सुनकर बहुत अच्छा लगता है, पढ़कर बहुत अच्छा लगता है। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आएँ तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब के मत जाइएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।